C I E T N C E R T की ओर से प्रस्तुत है। कक्षा पाँच के लिए गणित की पाठ्य पुस्तक गणित का जादू का तीसरा अध्याय। कितने वर्ग? पेज नंबर चौंतीस। बिंदुओं से बनाए गए वर्ग की एक Bhuja को मापो। ऐसे बारह वर्गों की मदद से अलग-अलग तरह की ऐसी जितनी भी आयतें बन सकें, बनाओ। तुम कितनी आयतें बना पाए? यहाँ एक है। घेरे की कुल Lambai को Parimap कहते हैं। हर Aayat बारह बराबर बराबर वर्गों से बनी है, इसलिए इन सब का Kshetraphal समान है, लेकिन इनके घेरों की Lambai अलग-अलग है। किस Aayat का Parimap सबसे लंबा है? किस Aayat का Parimap सबसे छोटा है? बच्चों को Kshetraphal अर्थात एरिया की परिभाषा याद करने पर बल न देकर उचित उदाहरणों के माध्यम से उनमें Kshetraphal का मूल भाव विकसित किया जाना चाहिए। कक्षा के अंदर उन्हें Kshetraphal की दृष्टि से अलग-अलग वस्तुओं में तुलना करने का अवसर उपलब्ध कराएँ और अंदाज़ा लगवाएँ कि कौन सी चीज़ बड़ी है। डाक टिकट, पत्तियाँ, पैरों के छाप, कक्षा की दीवारें आदि वस्तुओं को तुलना के लिए उपयोग में लाया जा सकता है। पेज 35। डाक टिकट मापो। इन मज़ेदार डाक टिकटों के बारे में सोचो। क। डाक टिकट ए एक Centimeter Bhuja वाले कितने वर्गों को ढकता है? खाली जगह। और डाक टिकट बी खाली जगह। ख। किस डाक टिकट का Kshetraphal सबसे Zyada है? यह डाक टिकट एक Centimeter Bhuja वाले कितने वर्गों को ढकता है? खाली जगह। सबसे बड़ी डाक टिकट का Kshetraphal कितना है? खाली जगह, वर्ग Centimeter. डाक टिकट डी बारह वर्गों को ढक रहा है। हर वर्ग का किनारा एक Centimeter है, इसलिए डाक टिकट डी का Kshetraphal बारह वर्ग Centimeter है। ग। कौन से दो डाक टिकटों का Kshetraphal एक जैसा है? खाली जगह। हर एक डाक टिकट का Kshetraphal कितना है? खाली जगह, वर्ग Centimeter. घ। सबसे छोटे डाक टिकट का Kshetraphal खाली जगह वर्ग Centimeter है। सबसे छोटे डाक टिकट और सबसे बड़े डाक टिकट के Kshetraphal का अंतर खाली जगह वर्ग Centimeter है। कुछ पुराने डाक टिकट इकट्ठे करो, उन्हें वर्ग वाली ग्रिड पर रखकर उनका Kshetraphal और Parimap पता करो। पेज 36।
अंदाज़ा लगाओ। क, किसका Kshetraphal Zyada है, तुम्हारे पैरों की छाप का या इस किताब के पन्ने का? ख, किसका Kshetraphal कम है, दो पाँच रुपए के नोट एक साथ या सौ रुपए का एक नोट? ग, दस रुपए के नोट पर ध्यान दो, क्या इसका Kshetraphal सौ वर्ग Centimeter से Zyada है? घ, क्या नीली आकृति का Kshetraphal पीली आकृति के Kshetraphal से Zyada है? क्यों? अंग, क्या पीली आकृति का Parimap नीली आकृति के Parimap से Zyada है? क्यों? मेरा हाथ कितना बड़ा? अपनी हथेली को अगले पृष्ठ पर चौकोर खानों पर दिखाओ। तुम ये कैसे मालूम करोगे कि किसकी हथेली बड़ी है, तुम्हारी या तुम्हारे दोस्त की? तुम्हारी हथेली का Kshetraphal कितना है? खाली जगह वर्ग Centimeter. तुम्हारे दोस्त की हथेली का Kshetraphal कितना है? खाली जगह वर्ग Centimeter. पेज सैंतीस। यहाँ खाली चौकोर खाने दिए गए हैं। मेरे पैर का निशान लंबा है, लेकिन मेरे पैर का निशान चौड़ा है, तो किसका पैर बड़ा है? मेरे पैर के निशान। किसके पैर का निशान बड़ा है, तुम्हारा या तुम्हारे दोस्त का? तुम यह कैसे पता लगाओगे? चर्चा करो। क्या तुम्हारे दोनों पैरों के निशान का Kshetraphal बराबर है? पेज अड़तीस। गेंडे का बच्चा कह रहा है, मेरी त्वचा में बहुत सारी तहें हैं, इसलिए मेरा Kshetraphal Zyada है। मेरे पूरे शरीर पर हवा मुझे ठंडा रखती है। हाथी का बच्चा कह रहा है, मेरे पैर के निशान का Kshetraphal कितना है? चींटी कह रही है, मेरे पैर के निशान का Kshetraphal कितना है? चिड़िया चुप है, कुछ नहीं कह रही। अंदाजा लगाओ कि किस जानवर के पैर के निशान का Kshetraphal तुम्हारे पैर के निशान के Kshetraphal के बराबर होगा। चर्चा करो। कुछ जानवरों के पैरों के निशान असली नाप में नीचे दिए गए हैं। उनके पैरों के निशान के Kshetraphal का अंदाजा लगाओ। मुर्गी, कुत्ता, पेज उनतालीस। चीता कह रहा है, Kshetraphal जल्दी मालूम करने के लिए इस प्रकार के बड़े वर्ग और Aayat बनाओ।
यहाँ पर बच्चों को हरेक वर्ग नहीं गिनना चाहिए। उन्हें पैरों के निशान का Kshetraphal जानने के लिए उनमें बड़े से बड़ा वर्ग व Aayat पहचानने और फिर असामान्य आकारों के लिए छोटे वर्गों को गिनने के लिए प्रेरित करें। हालाँकि Aayat का Kshetraphal अध्याय 11 में पढ़ा जाएगा, लेकिन कुछ बच्चे अपने आप मालूम कर लेंगे कि वे Kshetraphal गुणा करके जल्दी से निकाल सकते हैं। पेज 40। मुझमें कितने वर्ग? इस Tribhuj का Kshetraphal कितना है? Tribhuj का Kshetraphal दो वर्ग Centimeter Kshetraphal वाले Aayat का आधा है, इसलिए इसका Kshetraphal खाली जगह वर्ग Centimeter है। क्या यह आकृति बड़े Aayat की आधी है? हम्म, इसलिए इसका Kshetraphal खाली जगह वर्ग Centimeter है। नीचे दी गई आकृतियों का Kshetraphal वर्ग Centimeter में लिखो। यहाँ ए, बी, सी, डी, ई और एफ विभिन्न आकृतियाँ दी गई हैं। आपको इनका Kshetraphal वर्ग Centimeter में लिखना है। इस अभ्यास से अपेक्षा है कि बच्चे आकृति का Kshetraphal ज्ञात करने के लिए उसकी ज्यामिति सममिति की ओर ध्यान दें। इसके लिए बच्चों को अपने तरीके खुद खोजने व उपयोग करने के लिए प्रेरित करें। इन उदाहरणों में सन्निकटन का उपयोग करने की आवश्यकता नहीं है। पेज इकतालीस। Tribhuj. समीना कहती है, यहाँ एक Aayat में दो Tribhuj दिए गए हैं जो एक दूसरे को काट रहे हैं। इस Aayat में बनाए गए दोनों बड़े त्रिभुजों का Kshetraphal बराबर है। सादिक कहता है, लेकिन ये तो बिल्कुल अलग दिखते हैं। नीला Tribhuj बड़ी Aayat का आधा है। बड़ी Aayat का Kshetraphal 20 वर्ग Centimeter है, इसलिए नीले Tribhuj का Kshetraphal खाली जगह वर्ग Centimeter है। लेकिन लाल Tribhuj का Kshetraphal? यहाँ एक और Aayat है, उसमें भी एक Tribhuj दिया गया है। ओह, इसमें तो दो अलग-अलग आयतों के दो आधे हैं। अब तुम सादिक द्वारा बताए गए दो आयतों का Kshetraphal पता करो। लाल Tribhuj का Kshetraphal कितना है? समझाओ। ये बात एक चिड़िया कहती है। पेज बयालीस। हाँ, तुम ठीक कह रहे हो। और तुम्हें पता है, तुम ऐसे अनेक Tribhuj जिनका Kshetraphal 10 वर्ग Centimeter हो, इस Aayat में बना सकते हो। आओ कोशिश करें।
ऐसे कुछ और Tribhuj ढूँढने में सादिक की मदद करो। कम से कम ऐसे पाँच Tribhuj और बनाओ। आकृति को पूरा करो। सुरुचि ने एक आकृति की दो भुजाएँ बनाईं। उसने आसिफ से उसकी दो भुजाएँ और बनाकर उसे पूरा करने को कहा, जिससे इसका Kshetraphal 10 वर्ग Centimeter हो। उसने आकृति कुछ इस तरह पूरी की। तुमने ये कैसे किया? ओह, ये तो आसान है। अगर तुम हरे भाग को देखो तो यह चार वर्ग Centimeter है। इसके नीचे पीला भाग छह वर्ग Centimeter है। इसलिए मेरी इस आकृति का Kshetraphal 10 वर्ग Centimeter है। क्या वह सही है? चर्चा करो। समझाओ कि आकृति का हरा भाग चार वर्ग Centimeter और पीला भाग छह वर्ग Centimeter कैसे है। पेज तैंतालीस। ओह, मैं इसे किसी और तरह से कर रही थी। अगर तुम इसे इस तरह बनाओ तो भी Kshetraphal 10 वर्ग Centimeter ही रहेगा। क्या सुरुचि ठीक है? नीले भाग का Kshetraphal कितना है? समझाओ। इस आकृति को पूरा करने के लिए क्या तुम कुछ और तरीके सोच सकते हो? अपने आप कुछ और तरीकों से कोशिश करें। अब घर पर अपने दोस्तों से इसे हल करने को कहो। जब भी घर पर मेहमान आते हैं, मैं उन्हें इसे हल करने को कहती हूँ, पर वे दूर क्यों भागते हैं? अभ्यास का समय। एक, ये आकृति की एक Bhuja है। आकृति को इस तरह पूरा करो कि इसका Kshetraphal चार वर्ग Centimeter हो जाए। दो, यहाँ एक आकृति की दो भुजाएँ हैं। आकृति को कुछ इस तरह पूरा करो कि इसका Kshetraphal दो वर्ग Centimeter से कम रहे। बच्चों को प्रेरित करें कि वे दिए गए क्षेत्र को ढकने के लिए सीधी रेखाएँ अथवा वक्र रेखाओं के माध्यम से विभिन्न आकृतियाँ बनाएँ। इस अभ्यास को एक बड़े वर्गांकित कागज़ के टुकड़े पर भी करवाया जा सकता है। उसे कहें कि वे जितनी चाहें आकृतियाँ बनाएँ और छोटी बड़ी आकृतियों के Kshetraphal व Parimap का अनुमान लगाएँ। ये भी पता लगाएँ कि सबसे छोटा या सबसे बड़ा Parimap किस आकृति का है। अपने अनुमान को आकृतियों के माप द्वारा चेक भी करें। वक्र रेखाओं की Lambai मापने के लिए धागे का प्रयोग किया जा सकता है। पेज चवालीस। तीन, यहाँ बीस वर्ग Centimeter Kshetraphal का एक Aayat है। क, इस Aayat में एक सीधी रेखा कुछ इस तरह खींचिए कि इसमें दो बराबर Tribhuj बन जाएँ। हर एक Tribhuj का Kshetraphal कितना है?
ख, एक सीधी रेखा खींचकर इस Aayat को दो बराबर आयतों में बांटो। हर एक छोटी Aayat का Kshetraphal कितना होगा? ग, दो सीधी रेखाएँ खींचकर इस Aayat को एक Aayat और दो बराबर त्रिभुजों में बांटो। Aayat का Kshetraphal कितना है? हर एक Tribhuj का Kshetraphal कितना है? पाँच वर्गों की पहेली। पृष्ठ 45 पर दिए गए वर्गांकित कागज़ के एक वर्ग की एक Bhuja मापो। ऐसे ही पाँच वर्गों की सहायता से तुम जितनी आकृतियाँ बना सकते हो, बनाओ। तीन आकृतियाँ तुम्हारी सहायता के लिए बनाई गई हैं। पेज 45। यहाँ वर्गों की एक आकृति दी गई है। क, तुम अलग-अलग तरह की कितनी आकृतियाँ बना सकते हो? खाली जगह। ख, किस आकृति का Parimap सबसे लंबा है? कितना लंबा? खाली जगह, Centimeter. ग, किस आकृति का Parimap सबसे छोटा है? कितना छोटा? खाली जगह, Centimeter. घ, आकृति का Kshetraphal कितना है? खाली जगह, वर्ग Centimeter. यह तो आसान है। पेज 46। क्या तुम पाँच वर्गों की मदद से सभी बारह आकृतियाँ बना पाए? इन सभी बारह आकृतियों को इस प्रकार रखा गया है कि वे एक Aayat बनाएँ। ये दस गुणा छः का Aayat है, क्योंकि इसमें दस पंक्तियाँ और छह स्तंभ हैं। तुम्हें यह जानकर आश्चर्य होगा कि यहाँ दो हज़ार से Zyada तरीके हैं जिनसे ये आकृतियाँ दस गुणा छः का Aayat बना सकती हैं। इन बारह आकृतियों को गत्ते पर बनाकर काटो। इन बारह आकृतियों को दस गुणा छः का Aayat बनाने के लिए किसी और तरह से लगाने की कोशिश करो। क्या तुम ऐसा कर पाए? एक और पहेली। इन्हीं बारह आकृतियों से पाँच गुणा बारह की Aayat बनाओ। इसके भी एक हज़ार से Zyada तरीके हैं। यदि तुम एक तरीका भी ढूंढ पाओ तो शाबाशी। पेज सैंतालीस। खेलने का समय। नीचे शतरंज की बिसात है। अपने दोस्त के साथ बारह आकृतियों का एक समूह लेकर इस खेल को खेलो। पहला खिलाड़ी समूह में से एक आकृति को उठाकर इस शतरंज पर इस तरह रखेगा कि पाँच वर्ग ढक जाएँ। दूसरा खिलाड़ी एक दूसरी आकृति उठाकर बोर्ड पर इस तरह रखेगा कि यह पहली आकृति के ऊपर न आए। तब तक आगे बढ़ते जाएँ जब तक कि तुम में से कोई आगे न बढ़ पाए। जो आखिरी आकृति शतरंज पर रखेगा वही जीतेगा। अपनी टाइल स्वयं बनाएँ। क्या तुम्हें Ganit का जादू पुस्तक चार, पृष्ठ 117 से उन्नीस। के फर्श के पैटर्न याद हैं? तुम्हें एक ठीक टाइल्स चुनकर उन्हें बार बार लगाते हुए एक पैटर्न बनाना था ताकि बीच में जगह न छूटे। बच्चों को इस पहेली को पाँच वर्गों के साथ घर पर करने को कहें। इस अभ्यास को छह वर्गों के साथ भी किया जा सकता है, जहाँ पर 35 अलग-अलग आकृतियाँ बनाई जा सकती हैं। पेज 48। ज़िरी एक दुकान पर गई और वहाँ फर्श पर तरह-तरह के टाइल्स के डिज़ाइन को देखकर हैरान रह गई। कितने सुंदर हैं ये डिज़ाइन! क्या तुम वह टाइल ढूंढ सकते हो जिसे बार-बार इस्तेमाल करके दिए हुए हरेक फर्श के पैटर्न बना सकें? उस टाइल पर घेरा लगाओ। यहाँ तीन पैटर्न दिए गए हैं। पैटर्न को देखकर ज़िरी अपनी पीली टाइल खुद बनाना चाहती है। तुम भी इसी तरह टाइल बना सकते हो। पहला कदम, एक गत्ते या मोटे कागज़ का टुकड़ा लो। उस पर तीन Centimeter Bhuja वाला एक वर्ग बनाओ। दूसरा कदम, इस वर्ग के किसी भी Bhuja पर एक Tribhuj बनाओ। तीसरा कदम, उसी माप का एक Tribhuj वर्ग की एक अन्य Bhuja पर बनाओ, लेकिन इस बार इसे वर्ग के अंदर की तरफ़ बनाओ। चौथा कदम, इस आकृति को गत्ते से काट लो। तुम्हारी टाइल तैयार है। इसका Kshetraphal कितना है? पेज उनचास। अपनी टाइल का उपयोग करते हुए एक पैटर्न बनाओ। आकृति को दोहराते हुए एक पृष्ठ पर ट्रेस करो, लेकिन ध्यान रहे कि उनके बीच में खाली जगह न बचे। ज़िरी ने अपनी पीली टाइल से एक पैटर्न बनाया। तुम उसकी टाइल का Kshetraphal जानते हो? बताओ, उसने कितनी टाइल्स का उपयोग किया है? ज़िरी द्वारा यहाँ बनाए गए फर्श के पैटर्न का Kshetraphal क्या है? अभ्यास का समय। ज़िरी ने कुछ और टाइल बनाने की कोशिश की। उसने दो Centimeter Bhuja वाले वर्ग को लेकर आगे दी गई आकृतियाँ बनाईं। आकृति को समझकर उत्तर दो। यहाँ कुछ आकृतियाँ दी गई हैं। आकृति ए, बी, सी, डी, इन आकृतियों पर ध्यान दो। बिना किसी खाली जगह के कौन सी आकृति फर्श को पूरा टाइल करेगी? चर्चा करो, इन आकृतियों का Kshetraphal कितना है? इन आकृतियों से टाइल करके अपनी कॉपी में अलग-अलग डिज़ाइन बनाओ। अब एक वर्ग में से तुम अपनी नई-नई टाइल्स बनाओ। क्या यही Tribhuj के साथ भी किया जा सकता है? आओ कोशिश करें। तीन और चार कक्षा में अलग-अलग आकृतियों जैसे वर्ग, Aayat, Tribhuj, षटकोण, वृत्त आदि के उपयोग से फर्श पैटर्न बनाकर देखा गया था कि वह बन सकता है या नहीं। अब बच्चों को उन्हीं आकृतियों में थोड़ा परिवर्तन लाकर अलग-अलग आकृतियाँ बनाने को कहें। ऊपर के अभ्यास से छात्रों को यह पता लग जाना चाहिए कि वर्ग की मदद से कितनी अलग-अलग आकृतियों को बनाया जा सकता है।
इसी के साथ चौदह अध्यायों की इस पुस्तक का तीसरा अध्याय पूरा हुआ। स्वर मोइनुल हसन नियाजी। तकनीकी नियंत्रण बैटलेंग लिंगदोह। तकनीकी सहायक विकास संघवान। निर्माण सहयोग रुचि शर्मा। निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.